G20 की तैयारी के लिए भारत पूरी तरह से तैयार है। कई देशों के प्रमुख जो हैं वो दिल्ली पहुंच रहे हैं। दिल्ली को लेकर भी खास तैयारियां की गई हैं। क्या कुछ तैयारियां हैं और क्या कुछ खास तैयारी जी-20 को लेकर MCD ने की है, उस पर हम सीधे बातचीत करेंगे। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं दिल्ली की मेयर डॉक्टर शैली ओबेरॉय, उनसे बात करते हैं। मैम, सबसे पहला सवाल ये है, क्योंकि g20 की मेज़बानी इस बार भारत कर रहा है, तो दिल्ली को लेकर MCD क्या कुछ खास तैयारी कर रही है इस बार और करी है अब तक?
देखिए, बहुत ही गर्व की बात है कि इस बार g20 का जो समिट है, दिल्ली को मौका मिला है मेहमान नवाजी का, और दिल्ली पूरी तरह से तैयार है। दिल्ली सरकार और नगर निगम ने मिलकर पूरी दिल्ली को पहले से ज़्यादा सुंदर और पहले से ज़्यादा साफ़ सुथरा बनाया है। और रही बात नगर निगम की, तो नगर निगम के तमाम अधिकारी, तमाम कर्मचारी पूरी तरह से दिल्ली में अपनी तैयारी कर चुके हैं और लगभग लगभग 11,000 से ज़्यादा जो हमारे गार्बेज वनरेबल पॉइंट्स हैं उनको आइडेंटिफाई किया गया। अधिकारियों को हमने निर्देश दिया था कि 24 घंटे के अंदर उन पॉइंट्स को आइडेंटिफाई करके ख़त्म करना है और वहाँ पे सौंदर्यकरण करना है। तो ये बहुत बड़ी उपलब्धि है कि कम से कम जो काम पिछली सरकार में नहीं हो पाया वो आज साफ़ सुथरी दिल्ली और साफ़ सुथरी सड़कें जो आज हमें देखने को मिल रही हैं। और number two, mechanical road sweeping machines हैं, वो आप सड़कों पर देख सकते हैं। पूरी तरह से फुटपाथ की सफाई हुई है, बड़ी-बड़ी सड़कों की सफाई हुई है, एंटी स्मोक गन के माध्यम से पानी के छिड़काव से उन फुटपाथ की सफाई हुई है। 35 ऐसे बड़ी-बड़ी सड़कें हैं, मेजर सड़कें हैं जो हमारा डेलीगेशन का डेडिकेटेड रूट होगा, उनकी जो दिन रात मॉर्निंग इवनिंग शिफ्ट में सफाई चल रही है, वहाँ पर डीसिल्टिंग साफ सफाई जो जेटिंग मशीन से की गई है। प्रगति मैदान वाला एरिया है जहाँ पर इस मीटिंग और समिट का आयोजन किया जा रहा है, उसके आसपास इलाकों पे, अ, जो जितनी भी रोड्स हैं उस प्रगति मैदान के आसपास 250 से ज़्यादा डेडिकेटेड जो हमारे सैनिटेशन वर्कर्स हैं, कर्मचारी हैं, उनको डिप्लॉय किया गया है और वहाँ पे साफ़ सुथरा और वहाँ की सफाई व्यवस्था को दुरुस्त करने की जिम्मेदारी उन कर्मचारियों को दी गई है। तो लगभग लगभग 12,000 जो हमारे इंजीनियरिंग और सैनिटेशन डिपार्टमेंट के 6 जोन के अंदर जो हमारे कर्मचारी और ऑफिसर्स हैं, उनको सुपरवाइजरी ऑफिसर्स को भी वहाँ पर डिप्लॉय किया गया है।
साफ सफाई की बात हो गई, क्योंकि फॉरेन डेलीगेट्स आ रहे हैं तो जाहिर सी बात है वो भारत देखना भी चाहेंगे, दिल्ली भी देखना चाहेंगे। तो क्या कुछ तैयारी मार्केट्स में हुई है, क्या कुछ खास तैयारी MCD ने भी साफ सफाई के अलावा कुछ इंस्ट्रक्शंस वगैरह दिए हैं कि किस तरह से सजावट होनी है, साफ सफाई किस तरह से रहनी है, पार्किंग का क्या कुछ इंतज़ाम होना है?
देखिए, मार्केट एरिया की बात करें तो जितनी भी टेम्परेरी एनक्रोचमेंट्स थी उन मार्केट एरिया से हटा दिया गया है। और अभी कल ही मैं लक्ष्मी नगर इलाके में भी गई थी और वहाँ पर ज़्यादा कोचिंग सेंटर्स आप देखेंगे बहुत सारे हैं, वहाँ पे जो इलीगल होर्डिंग्स थे उनको हटा दिया गया है, बिजली की तारें थी जो बाहर लटक रही थी उनको हटा दिया गया है और काफ़ी जगह पे ब्यूटिफिकेशन के मद्देनज़र, साफ़ सफाई के मद्देनज़र जगह जगह आप डेकोरेटिव डस्टबिन्स को भी इंस्टॉल कर दिया गया है ताकि जो जनता है वो कूड़ा सड़क पे ना फेंक कर उन डस्टबिन्स में डाले। तो पहले से ज़्यादा सफाई व्यवस्था को मार्केट एरिया में भी दुरुस्त किया गया है और स्पेशली उन एरियाज़ पे जहाँ पे हमें उम्मीद है कि जब भी कोई सैलानी आता है, दिल्ली टूरिस्ट या डेलीगेशन आता है, तो उन एरियाज़ में ज़रूर विज़िट करता है और दिल्ली के उन एरियाज़ को देखने के बाद दिल्ली की rich heritage, rich culture, rich history को देखता है।
रिच हेरिटेज की आपने बात की, कई सारे ऐसे पार्क्स हैं जिनको सजाया गया है, जिनको ख़ास तौर से जी-20 के लिए तैयार किया गया है, उसके बारे में कुछ बताइए।
देखिए, एक पार्क जी के टू में है, जी-20 पार्क का सौंदर्यीकरण किया गया है। लाजपत नगर में एक पार्क है, पार्किंग के साथ उसका सौंदर्यीकरण किया गया है और साथ ही पार्क के अलावा जितने भी हमारे ऐतिहासिक जो हमारे मॉन्यूमेंट्स हैं, कुतुब मीनार, लाल किला, जामा मस्जिद, इन इलाकों में भी सफाई व्यवस्था को भी दुरुस्त किया गया है, साथ में उनका सौंदर्यीकरण किया गया है, सड़कों का नवीनीकरण किया गया है, उन पे सड़कों की मरम्मत की गई है, नई सड़कों को बनाया गया है। और आप कितने सारे चौक और चौराहे देखेंगे जहाँ पे वेस्ट मटेरियल से स्कल्पचर्स को बनाया गया है। और मुझे लगता है पहले से ज़्यादा साफ़ सुथरी दिल्ली, पहले से ज़्यादा सुंदर दिल्ली जो है बाहर के सैलानियों को देखने को मिलेगी।
बाहर के सेनानियों को आपने कहा पहले से ज़्यादा साफ़ सुथरी और ख़ूबसूरत दिल्ली देखने के लिए मिलेगी, लेकिन एक बड़ा लाजमी सा सवाल है जो कि हर दिल्ली वाले के मन में है कि जी-20 को लेकर इतनी तैयारी तो हो गई है, तो क्या ये आगे भी सिलसिला चलता रहेगा कि दिल्ली ऐसी ही आगे साफ दिखती रहेगी या जी-20 ख़त्म होने के बाद जो काम है वो कहीं ना कहीं सुस्त हो जाएगा, ऐसा तो नहीं होगा?
देखिए, माननीय मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal जी ने, उनके नेतृत्व में हमने अभी पिछले महीने एक अपना सफाई अभियान की शुरुआत करी, अब दिल्ली होगी साफ। तो ये जो सफाई अभियान है ये सिर्फ जी-20 तक सीमित नहीं है और हमने पहले भी बोला है और अब फिर मैं बोलूँगी, ये हमारा सफाई अभियान 365 दिन चलेगा। और आप इसके अंतर्गत देख सकते हैं कि तमाम पार्षद, विधायक, कर्मचारी, ऑफिसर्स, मैं स्वयं, डिप्टी मेयर, नेता सदन, हम सब ग्राउंड पर जाकर हर वार्ड में, हर गली मोहल्ले में जा जाकर हम इस सफाई अभियान को चला रहे हैं। और साथ में सबसे बड़ी जो जिम्मेदारी है नगर निगम की सफाई व्यवस्था का दुरुस्त करना, जिम्मेदारी जो नगर निगम है अपनी निभा रहा है, कर्मचारी निभा रहे हैं, अधिकारी निभा रहे हैं, पर कहीं ना कहीं जो जिम्मेदारी दिल्ली की जनता की भी दिल्ली के प्रति बनती है, उसको साफ सुथरा रखने की जिम्मेदारी भी दिल्ली की जनता की है। तो वो एक तरह से अवेयरनेस कैंप है, जागरूकता हमारा प्रोग्राम है और हम उम्मीद करते हैं कि दिल्ली की जनता भी ध्यान रखेगी कि दिल्ली हमारी अपनी है और उसको साफ सुथरा रखने की जिम्मेदारी भी जनता की भी बनती है।
बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। तो आपने सुना किस तरह से जी-20 को लेकर खास तैयारियां जो हैं वो की गई हैं। दिल्ली में जो एरिया MCD के अंडर आता है उन सभी एरियाज में साफ सफाई का खास ख्याल रखा गया है और आगे भी इसी तरह से सिलसिला साफ सफाई का और दिल्ली को सुंदर बनाने का चलता रहेगा, जिस तरह से आश्वासन दिल्ली की मेयर ने दिया है। कैमरा पर्सन सुनील कुमार के साथ मदीहा खान, ABP News, Delhi.